Hi friends, welcome back to my channel. Friends, आइए आज हम बनाएंगे सिवाय रेसिपी, सिमाई, शिवाय सेवैया। आप इसे इस नाम से जानते होंगे, हम इधर सिमाई बोलते हैं। आइए आज हम बनाएंगे बहुत ही स्वीट रेसिपी। इस रेसिपी को हम घर में आए मेहमान को भी सर्व करेंगे तो बहुत ही खुश हो जाएंगे। तो आइए आज हम बनाएंगे simai recipe. इसके लिए हमने कढ़ाई गर्म होने को रख दिया है और घी हमने तीन से चार चम्मच ऐड कर देना है। तो कढ़ाई मेरा गर्म हो चुका है, तेल भी हमारा गर्म हो चुका है। तो इसे हम ऐसे ही थोड़ा चलाएंगे। आप देख सकते हैं मैंने shimai का पैकेट कौन सा ले लिया है, इसमें थोड़ा सा ही रहता है। आप चाहे तो बड़ा वाला पैकेट भी ले सकते हैं। घी हमारा गर्म हो चुका है तो अभी इसमें हम सेवई को ऐड कर देना है और वैसे ही थोड़ा लाल कलर आने तक वैसे ही हम पकाएंगे, चलाएंगे। फ्रेंड्स, बिल्कुल रुकना नहीं है, वैसे ही चलाते रहना है, नहीं तो ये चिपक जाएगा। अब देख सकते हैं मेरा simai का कलर थोड़ा चेंज हो चुका है, तो इसमें थोड़ा अभी और कलर चेंज होना है। हम ऐसे इसे अच्छे ही चलाते रहना है। फ्रेंड्स, मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। मुझे आप सबकी सपोर्ट की बहुत ही ज़रूरत है, प्लीज़ मुझे सपोर्ट करना। देखिए मेरा सिवाई का कलर कितना चेंज हो चुका है। अभी बस इसे ऐसे ही पकने देंगे, इतना ही कलर रहने देंगे। अभी इसमें हम दूध ऐड कर देना है। दूध हमने आधा लीटर ले लिया है। पहले हम थोड़ा सा पानी ऐड करके फिर हम दूध ऐड करना है। इससे क्या होता है कि पहले हम दूध ऐड करेंगे तो दूध फटने का चांस बहुत ही ज़्यादा रहता है। वाह वाह, देखिए कितना बढ़िया दिख रहा है हमारा स्वीट रेसिपी। घर पे आए मेहमान को आप ये स्वीट रेसिपी बना के खिलाइए, बहुत ही खुश हो जाएगा और आपकी तारीफ ज़रूर करेगा। इसे हम दस मिनट ऐसे ही पकाएंगे लो फ्लेम पे। ढक के वैसे ही पकने देना है दस मिनट तक।
अभी हम इसे उबाल आने पर निकाल लेना है, नहीं तो हमारा दूध सारा उबाल के बाहर निकल आ जाएगा। और हम ऐसे ही पकाएंगे। सिवाई को थोड़ा सॉफ्ट होने तक हम ऐसे पकाना है फ्रेंड्स। थोड़ा गाढ़ा हो जाएगा तो फिर हम इसमें एक कटोरी चीनी ऐड कर देना है। चीनी आप स्वाद अनुसार ऐड करना। हमारा घर में बहुत स्वीट ज़्यादा खाते हैं, इसलिए हमने थोड़ा ज़्यादा डाले हैं। आप चाहे तो स्वीट कम ज़्यादा कर सकते हैं। और इसमें थोड़ा सा नमक ऐड कर देना है, एक चुटकी भर, नहीं तो बहुत ही मिठास हो जाता है। इससे कुछ नहीं होता फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्ट और ज़्यादा हो जाता है। देखिए मेरा simai कितना गाढ़ा हो चुका है। तो इसे अभी सर्व करने का टाइम आ चुका है। उससे पहले हम थोड़ा और पकाएंगे और थोड़ा गाढ़ा होने देंगे। इसे आप जितना ज़्यादा दूध से पकाएंगे उतना ही स्वादिष्ट बनता है। और मैंने यहाँ पर थोड़ा बादाम ड्राई फ्रूट्स ले लिया है और ऊपर से सर्व करने के टाइम ऊपर से दे देंगे। घर पे आए मेहमान बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाएंगे। प्लीज़ ज़रूर ट्राई करना मेहमान आए तो। फ्रेंड्स मिलते हैं फिर नए वीडियो में। प्लीज़ मेरे वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। अभी इसे हम सर्व करेंगे और ऊपर से हम थोड़ा ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर देना है। हमने इधर ड्राई फ्रूट्स के तौर पे बादाम ले लिया है। आप पिस्ता, बादाम, काजू कुछ भी ले सकते हैं, नहीं लेंगे तो भी चलेगा। ऐसे ही हम सर्व करेंगे। खा के देखना बहुत ही टेस्टी बनता है दोस्तों। इधर देखिए मेरा बच्चा कैसे खा रहा है। मेरा बेबी को स्वीट बिल्कुल भी पसंद नहीं है, फिर भी ये कितना चाव से खा रहा है। <laughs> मिलते हैं फिर नए वीडियो में। Thank you, bye friends.